नमस्कार, नहीं welcome you all world affairs. मैं prashant dhawan. आज के समय दुनिया भर का मीडिया, चाहे इंडियन मीडिया हो, वेस्टर्न मीडिया हो, एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। ये है George Soros की स्टेटमेंट। इन्होंने यहाँ पर यह कहा है, बाय the way यहाँ पर आप देख पाएंगे, ये है George Soros. इन्होंने रिसेंटली ये कह दिया कि Ukraine war एक शुरुआत हो सकती है World War 3 की। और इसके आगे इन्होंने ये भी ऐड कर दिया कि हमारी सिविलाइजेशन इस वॉर को सर्वाइव नहीं कर पाएगी, क्योंकि मोस्ट प्रॉब्ली ये वॉर इन द फ्यूचर फैलने वाली है, कई देश यहाँ पर और इन्वॉल्व हो जाएंगे और एक बार न्यूक्लियर बॉम्ब्स यहाँ पर यूज होने स्टार्ट हो गए, that will be the end of our civilization. Bone chilling words हैं by one of the most powerful people in the world. Now George Soros कौन है, इन्होंने ये स्टेटमेंट क्यों दी है, डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि रिसेंटली world economic forum ने अपना travel and tourism development index निकाला है। इस इंडेक्स में भारत की रैंक 8 पायदान गिर चुकी है। तो आपको बताना है कि इंडिया की रैंक इस बार के latest travel and tourism development index में क्या है। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन फिफ्टी फोर्थ, हंड्रेड, सेवनटीन्थ या फिर डेढ़ सौवीं रैंक है हमारी। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के एंड में। नाउ पहली बात तो George Soros है कौन? George Soros का जन्म हुआ था हंगरी में। ये ज्यूइश रिलीजन के हैं और नाजी जर्मनी से कैसे ना कैसे करके ये बचकर अमेरिका में आ गए थे ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू। और उसके बाद धीरे धीरे इन्होंने बिजनेस स्टार्ट किए, इनके पास वेल्थ इकट्ठा हुई और एक टाइम पे आकर इन्होंने स्टॉक मार्केट से बिलियंस ऑफ डॉलर्स कमा लिए थे। इन्होंने काफ़ी बार स्टॉक मार्केट को शॉर्ट करके ज़रा पैसा कमाया, मतलब कि एंटिसिपेट करके कि ये मार्केट गिरने वाली है। बताया जाता है कि लंदन स्टॉक मार्केट को इन्होंने बुरी तरीके से क्रैश कर दिया था कई बिलियंस ऑफ डॉलर्स कमाने के लिए। आज के समय आप अगर देखो तो इनका टोटल जो अमाउंट इनके पास है ये रफली आप कह सकते हैं 40 से लेकर 45 बिलियन डॉलर्स का है। नाउ George Soros ने अपने पैसे का क्या किया कि 32 बिलियन डॉलर एलोकेट कर दिए open society फाउंडेशन पर। नाउ open society फाउंडेशन क्या है? ये अपने आप में इनके हिसाब से एक फिलेंथ्रोपिक संगठन है जो दुनिया भर में लिबरल विचारधारा को ज़्यादा प्रमोट करने के लिए काम करता है। और George Soros के अंडर जो वेरियस कंपनीज हैं, इन्होंने दुनिया भर में जो मीडिया इंस्टीट्यूट्स हैं वहाँ पर स्टेक परचेज कर रखा है। europe में बहुत सारे मीडिया हाउसेज हैं, अमेरिका में, इवन वेरियस और कंट्रीज में जो मीडिया हाउसेज हैं वहाँ पे आपको George Soros का स्टेक मिलेगा। तो बेसिकली दुनिया भर में क्या न्यूज़ जाती है, न्यूज़ में क्या बोला जाता है, उसमें एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है George Soros की कंपनीज। और इसलिए कहा जाता है he is one of the most powerful people in the world. Now since George Soros के पास मीडिया का इतना ज़रा कंट्रोल है, ये चाहे तो किसी भी वर्ल्ड लीडर की जो इमेज है खराब कर सकते हैं, इंप्रूव कर सकते हैं। इन्होंने चूज ये किया है कि पॉलिटिक्स में ये सिर्फ लिबरल और लेफ्ट लीनिंग जो पॉलिटिशियंस हैं इनको सपोर्ट करेंगे। ये बात इन्होंने ऑन रिकॉर्ड कही है कि ये लिबरल विचारधारा को सपोर्ट करते हैं। जब ट्रंप यूएसए में पावर में थे ये ट्रंप के खिलाफ थे। रिसेंटली ये काफ़ी बार यही बोल चुके हैं कि नरेंद्र मोदी इंडिया के लिए खराब है। ये काफ़ी बार हिंदू नेशनलिस्ट स्टेट की बात कर चुके हैं, और बीच में आपको पता होगा जब फेक न्यूज़ फैली थी कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट से मुस्लिम्स की सिटीजनशिप छिन जाएगी, तो इन्होंने ये जो फेक न्यूज़ है ये भी फैलाई थी इंडिया में कि millions of Muslims will be deprived of their citizenship. हालांकि ऐसा कुछ हुआ था नहीं। और अभी रिसेंटली आप अगर देखें तो George Soros ने एक और बिलियनियर रीड हॉफमैन के साथ मिलकर डिसइंफॉर्मेशन के खिलाफ लड़ने के लिए एक पूरा मैकेनिज्म तैयार किया है। अब डिसइंफॉर्मेशन क्या है, सही इंफॉर्मेशन क्या है, ये सब कुछ ऑब्वियसली George Soros और इनके जो फ्रेंड्स हैं यही डिसाइड करते हैं। तो George Soros ने रिसेंटली ये कहा कि जिस तरीके से Ukraine Russia war लगातार फैलती जा रही है और साथ साथ में दुनिया भर में और क्राइसिस भी खड़ा हो रहा है, जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग का क्राइसिस है, फूड शॉर्टेज है, इवेंचुअली क्या होगा कि ये कॉन्फ्लिक्ट फैलनी स्टार्ट हो जाएगी क्योंकि कई कंट्रीज अपने आप इस वॉर में कूद जाएंगे। और अगर आप सोच रहे हैं कि वेट, वॉर में कंट्रीज क्यों कूदेंगी, देखो इसका रीजन ये है, europe में आप अगर हिस्टोरिकली देखो ना तो जब भी फूड क्राइसिस आया है, इकोनॉमिक क्राइसिस आया है, तब काफ़ी बार लीडर्स ने कंट्री को वॉर की तरफ धकेल दिया है ताकि लीडर अपनी सरकार बचा सके और ऑल टुगेदर कंट्री को एक डिस्ट्रैक्शन मिल जाए अपने इंटरनल प्रॉब्लम से। और दूसरी तरफ आप अगर देखें तो रशिया Ukraine war थमती नजर नहीं आ रही। रिसेंटली फ्रांस के प्रेसिडेंट इमानुएल मैक्रों, जिनको मैं मानता हूं बहुत ज़्यादा सीजन्ड वाइज इंसान है, इन्होंने ये कहा था कि बाइडन की जो इच्छा है कि ह्यूमिलिएट करेंगे russia को। आप अगर देखें यूएसए जिस तरीके से वेपन्स प्रोवाइड कर रहा है ukraine को, एक के बाद एक वेपन्स दे रहा है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च रहा है, बाइडन पर्सनली चाहते हैं कि putin बुरी तरीके से ह्यूमिलिएट हो जाए, russia यहाँ पर हार जाए। तो मैक्रोन ने यहाँ पर यह कहा है कि कोशिश करिए कि russia बहुत ज़्यादा कॉर्नर ना हो जाए, russia को ह्यूमिलिएट करने के चक्कर में आप एक ऐसा russia ना क्रिएट कर दे जहां के लोग सोचे कि अब तो देखी जाएगी आर या पार है, अगर कल को ये वॉर फैलती भी है तो ये भी इनको एक्सेप्टेबल होगा। तो ये यहाँ पर ध्यान रखना होगा वेस्टर्न कंट्रीज को कि russia को बहुत ज़्यादा पुश ना कर दे। और देखो बाइडन अभी के लिए कर इसका बिल्कुल उल्टा रहे हैं। अभी रिसेंटली आप अगर देखें तो यूएसए ने ये कहा है कि russia जो अपनी बॉन्ड्स की पेमेंट कर रहा है ना, यूएस इसको ब्लॉक कर देगा। इससे बेसिकली क्या होने वाला है कि russia को खुद को दिवालिया घोषित करना पड़ेगा। एक्चुअली बाय डिफॉल्ट russia खुद दिवालिया घोषित हो जाएगा, क्योंकि दुनिया में हर कंट्री आपको पता होगा बॉन्ड से पैसे रेस करता है। भारत सरकार ने भी काफ़ी बार one billion dollar, two billion dollar उठाने के लिए इंटरनेशनली ये कहा है कि ये हमारे बॉन्ड्स हैं, ये परचेज कर लो, हर साल आपको दो तीन परसेंट या चार परसेंट जो पैसा है ये हम आपको देते रहेंगे। russia ने भी ऐसा किया था। तो russia की सरकार हर साल जो ये बॉन्ड्स की पेमेंट करती है, यूएस इसको ब्लॉक कर देगा और इसकी वजह से russia इकोनॉमिकली डिफॉल्ट कर जाएगा। That will be disastrous for the Russian economy. मैं आपको बता रहा हूं, श्रीलंका में जो हाल हुआ है वो हाल russia में हो सकता है अगर यूएस ने ऐसा कर दिया तो। सिंस russia ऑलरेडी इतना कॉर्नर्ड हो चुका है, ukraine को लगातार यूएस स्ट्रॉन्ग बनाता जा रहा है, russia को वहां पे कुछ एक आप कह लीजिए एडवांस करने का इतना मौका मिल नहीं रहा। इसीलिए आप अब देख रहे हैं कि russia भी अब ऑलमोस्ट बेफिक्र सा हो गया है। रिसेंटली russia और चाइना ने न्यूक्लियर कैपेबल जो बॉम्बर्स हैं ये जो जापान के पास से उड़ा दिए क्वाड समिट के दौरान, ये एक इंडिकेशन है कि Russia does not care any more. ये लोग धीरे धीरे एक ऐसे लेवल पर पहुंच रहे हैं जहां पर एक बार को वॉर हो भी जाती है तो इनको मंजूर होगा। चाइना के पर्सपेक्टिव से भी आप अगर देखो तो xi jinping बहुत ही बड़ा ब्लंडर कर चुके हैं कोविड नाइन्टीन को लेकर। आपको पता है चाइना में बात ये चल रही है कि जो वैक्सीन चाइनीज नागरिकों को दी गई है वो वैक्सीन कोविड के जो नए वेरिएंट्स है उससे प्रोटेक्ट नहीं करती, और ये एक बड़ा ब्लंडर हो चुका है चाइनीज गवर्नमेंट द्वारा, और चाइना की सरकार xi jinping के लोग ये बात एक्सेप्ट करना नहीं चाहते। तो चाइना भी कहीं ना कहीं एक बहाना ढूंढेगा, एक डिस्ट्रैक्शन ढूंढेगा कि इस कोविड से, इकोनॉमिक क्राइसिस से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए ना एक स्मॉल स्केल कहीं पर वॉर हो जाए। तो डेफिनेटली george soros इस मामले में गलत नहीं कह रहे। We are very close to a war, a third world war that is, और ये वॉर रैपिडली फैलकर सिविलाइजेशन को ऑल टुगेदर डिस्ट्रॉय भी कर सकती है। ना वापस आते हैं एमसीक्यू की तरफ कि world economic forum का जो ट्रैवल एंड टूरिज्म इंडेक्स है इसमें रिसेंटली भारत की रैंक क्या थी? तो सही उत्तर इसका है ऑप्शन ए, फिफ्टी फोर्थ है भारत की रैंक। यहाँ पर आप देख पाएंगे भारत की रैंक पिछले साल ऑफकोर्स थी फोर्टी सिक्स, अब गिर के हो चुकी है फिफ्टी फोर्थ, और नंबर वन पे आपको मिलेगा जापान, नंबर टू पे है यूएसए। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे I I T, J E E, NEET, bank, S S C, U P S C, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेगा link. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर यूपीएससी, क्लिक करिए यूपीएससी पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का यूनिक कोर्स जिसमें आपको हैवी सेविंग होती है अगर आप यूज़ करते हैं प्रोमो कोड PD10। मान लीजिए अगर आपके पास अभी है एक दो साल का टाइम, आराम से आप दो हज़ार चौबीस पच्चीस में यूपीएससी का अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो जो चौबीस महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पे अगर आप कोड यूज़ करते हो PD10 तो प्राइसेस गिरने यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will just start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.